Hello everyone, welcome to my channel CAIIB with Ashok. Friends, आज हम BANK PROMOTION एग्जाम में एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जो कि है RATIO BASED NUMERICAL का दूसरा पार्ट। तो इसमें ये भी बैलेंस शीट से ही रिलेटेड है फ्रेंड्स। तो हमने पिछले पार्ट में RATIO BASED कुछ NUMERICALS लगाए थे और इस पार्ट में हम थोड़ा और न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे ताकि आपकी जो कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी है रेशियो एनालिसिस को लेकर के वो क्लियर हो जाए फ्रेंड्स। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं।
बार इनको पढ़ लेते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब इसमें रेशियो एनालिसिस में देखिए कुछ कॉन्सेप्ट पहले देख लेते हैं, फिर चैप्टर को सॉल्व करेंगे। एक तो ये होता है फ्रेंड्स कि नेट वर्किंग कैपिटल जो होती है आपकी, वो current assets minus current liability के बराबर होती है, ठीक है। तो नेट वर्किंग कैपिटल जो होती है current asset minus current liability के बराबर होती है। एक ये फार्मूला हमें याद रखना है, ठीक है। ये आपका जो लिखा है net working N W C net working capital current asset current liability, ठीक है। अब दूसरी बात, किसी भी कंपनी की जो बैलेंस शीट होती है फ्रेंड्स, उसमें एक साइड एसेट होता है, एक साइड लाइबिलिटी होती है। एसेट जो होता है उसमें current asset, fix asset, intangible asset, miscellaneous asset या नॉन करंट एसेट होता है, ठीक है। और जो लाइबिलिटी साइड होती है फ्रेंड्स आपकी, वो करंट लाइबिलिटी होती है, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी होती है और नेटवर्थ होती है। नेटवर्थ क्या होती है फ्रेंड्स? नेटवर्थ वो पैसा होता है जो बार मतलब जो कंपनी का ओनर खुद लेकर के आता है, ठीक है, वो नेटवर्थ होती है, यानी capital plus reserve plus share premium को मिला करके जो पैसा आता है वो नेटवर्थ कहलाती है। लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी जो ज़्यादा समय के लिए पैसा उधार लिया गया है किसी से वो होता है। करंट लाइबिलिटी जो विद इन एक साल में किसी को चुकाना है वो करंट लाइबिलिटी होती है, ठीक है फ्रेंड। तो ये करंट लाइबिलिटी हो गई। Long term liability, L T L का मतलब long term liability, net worth हो गया, ठीक है। इधर हमने देख लिया करंट एसेट जो एक साल के अंदर में कंज्यूम हो जाएगा एसेट या कैश में कन्वर्ट हो जाएगा। फिक्स एसेट, फिक्स एसेट को एक और नाम से भी जानते हैं फ्रेंड्स, उसे कहते हैं हम नेट ब्लॉक, ठीक है। तो कई जगहों पर फिक्स एसेट ना लिख करके सीधे सीधे नेट ब्लॉक लिख देंगे, तो कंफ्यूज मत होइएगा, नेट ब्लॉक या फिक्स एसेट दोनों एक ही बात है। ऐसा एसेट जो मतलब लॉन्ग टर्म तक हो जाएगा, जैसे मशीनरी हो गई, फैक्ट्री हो गई, वो फिक्स एसेट होता है। इनटेंजिबल एसेट फ्रेंड्स आपका आई ए इंटेंजिबल एसेट होता है, ऐसा एसेट जिसे टच ना किया जा सके, जैसे गुडविल हो गई, किसी कंपनी की ब्रांड इमेज हो गई, है ना, ब्रांड होता है, जैसे एप्पल कंपनी है उसकी एक ब्रांड है, ठीक है। तो अब एप्पल ब्रांड की ही एक जो है अपने आप में बहुत वैल्यू है, तो ये एसेट जो है उस कंपनी का इंटेंजिबल एसेट हो जाएगा। इसको कैसे एनालाइज करते हैं फ्रेंड, तो ये काम चार्टेड अकाउंटेंट वगैरह करते हैं। हम किसी कंपनी की गुडविल बैंकर नहीं पता कर सकता है कि उसकी ब्रांड इमेज कितनी है, उसकी कितनी वैल्यू है, ठीक है। और उसके बाद मिसलेनियस एसेट जो इन तीनों में नहीं आते वो मिसलेनियस एसेट या नॉन करंट एसेट कहलाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया किसी भी कंपनी के बैलेंस शीट में एसेट होता है, लाइबिलिटी होती है। सबसे खास बात जो होती है, एसेट साइड का टोटल हमेशा लाइबिलिटी साइड के टोटल के बराबर होता है, ठीक है। तो वही बात हमने यहाँ लिखी है, ये टोटल और ये टोटल आपस में बराबर होंगे। क्लियर हो गया। तो आगे हम इस इस चीज़ का बहुत यूज करेंगे, इसीलिए मैं यहाँ पर आपको अच्छे से समझा रहा हूँ कि एसेट साइड में क्या क्या लेंगे, current asset, fix asset, intangible asset, miscellaneous asset, ठीक है।
इसका जो टोटल होगा, अगर मान लीजिए 200 करोड़ आता है तो लाइबिलिटी साइड का 200 करोड़ ही आएगा, भले ही यहाँ current liability, long term liability, net worth कुछ भी हो, लेकिन जोड़ के 200 करोड़ ही आएगा, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब इसमें से एक करंट लाइबिलिटी साइड, एक करंट एसेट साइड, ठीक है। करंट लाइबिलिटी को छोड़ दीजिए तो बाकी के जो जो ये दो चीज़ें बचती हैं इन्हें लॉन्ग टर्म सोर्सेस कहते हैं फ्रेंड्स। मतलब फंड आने का सोर्स कौन सा है, लॉन्ग टर्म फंड आने का सोर्स कौन कौन से होते हैं, तो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी और नेटवर्थ जो होता है ये long term L T S, long term sources कहलाते हैं। मतलब लाइबिलिटी यही तो होती है जो पैसा आप इकट्ठा करते हो, जैसे किसी से 200 करोड़ रुपए उधार ले लिए तो ये कंपनी के ऊपर लाइबिलिटी हो गई क्योंकि पैसे उसको चुकाने हैं। इसी तरीके से जो नेटवर्थ होती है वो कंपनी के ओनर द्वारा लगाया पैसा होता है, कैपिटल होता है, लेकिन फिर भी कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कैपिटल भले ही मालिक ने लगाया है कंपनी में, लेकिन कंपनी के लिए ये एक लाइबिलिटी होती है फ्रेंड्स, ओके। तो ये भी बात क्लियर हो गई। तो लॉन्ग टर्म सोर्सेस की अगर कहीं कहीं लिख दिया गया कि एक कंपनी के L T S long term sources 20 crore हैं, तो हमें ये समझ लेना होगा कि ये लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी और प्लस नेटवर्थ की बात हो रही है, ठीक है। इसी तरीके से करंट एसेट को छोड़ दीजिए तो बाकी ये सारे जो एसेट होते हैं इनको लॉन्ग टर्म सोर्स कहते हैं फ्रेंड्स। क्या लॉन्ग टर्म क्या कहते हैं? Source, sorry long term uses कहते हैं। ये सोर्स होगा, पैसे आने का सोर्स ये है, और जो एसेट होते हैं ये लॉन्ग टर्म यूज होते हैं। यूजेज का मतलब हुआ कि जहाँ पैसा यूज हो रहा है वो एसेट बनाता है। अब ऐसा यूज करके ही हम एसेट बनाते हैं, तो ये जो बाकी चीज़ें होती हैं इन्हें लॉन्ग टर्म यूजेस कहते हैं, ठीक है। तो अगर हम इसी, इसी बैलेंस शीट को चाहे ऐसे देखें और चाहे ऐसे देख लें, देखिए एसेट हो गया, लाइबिलिटी हो गई आपकी। यहाँ पर देखिए करंट लाइबिलिटी के अलावा जो बचा वो लॉन्ग टर्म सोर्सेस हो गया, यहाँ करंट एसेट के अलावा बचा, जो बचा वो लॉन्ग टर्म यूजेज हो गया। टोटल हमेशा आपस में बराबर होते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया आई होप. नेटवर्थ के बारे में मैंने आपको बताया, नेटवर्थ वो होता है जो ओनर्स इक्विटी भी कहते हैं। कहीं पर आप नेटवर्थ कैलकुलेट करिए या ओनर्स इक्विटी कैलकुलेट करने के लिए पूछा जाए, बात एक ही है, capital plus reserve plus share premium, इन सभी को मिला करके ही नेटवर्थ बनती है। L T L long term liability हो गई, करंट लाइबिलिटी हो गई आपकी, करंट एसेट हो गया, फिक्स एसेट को नेट ब्लॉक के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। आई ए इंटेंजिबल एसेट हो गया, miscellaneous asset M A miscellaneous asset कहिए या नॉन करंट एसेट भी कह सकते हैं। ये जो आपका एम ए होता है मिसलेनियस एसेट होता है फ्रेंड्स, इसे नॉन करंट एसेट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ठीक है फ्रेंड्स, ये इतना क्लियर हो गया। अगर आपको फंडा क्लियर हो गया तो आप सवाल सॉल्व करेंगे, कुछ क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर एक है, नेट, नेट वर्किंग कैपिटल यानी नेट वर्किंग कैपिटल 400 करोड़ है, करंट एसेट 1400 करोड़ है। अब आपसे पूछ रहे हैं कि करंट लाइबिलिटी कैलकुलेट करिए और करंट रेशियो को कैलकुलेट करने के लिए कहा जा रहा है।
नेट वर्किंग कैपिटल है कितनी, 400 करोड़, करंट एसेट कितना है 1400 करोड़। तो अब देखो हमें फार्मूला क्या पता है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स हमें फार्मूला पता है कि नेट वर्किंग कैपिटल बराबर होता है current asset minus current liability, यानी करंट एसेट में से करंट लाइबिलिटी को घटाने पर कितना आना चाहिए नेटवर्थ, नेट वर्किंग कैपिटल के। तो 400 करोड़ यहाँ लिख दीजिए नेट वर्किंग कैपिटल की जगह पे, और करंट एसेट कितना है 1400, तो 1400 यहाँ लिख दीजिए, माइनस करंट लाइबिलिटी ऐसे ही रहने दीजिए। अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे करंट लाइबिलिटी इधर आएगी, 400 उधर जाएगा, तो करंट लाइबिलिटी आपकी 1000 करोड़ आ जाएगी, देखिए चाहे, ठीक है। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये 1000 लाख या 1000 करोड़ जो भी है वो आ जाएगी आपकी। और अब आपसे पूछा जा रहा है तो देखिए करंट एसेट पता है 1400 करोड़ और करंट लाइबिलिटी हमने निकाली कितनी, 1000 करोड़। तो अब करंट रेशियो कैसे निकालते हैं, current asset upon current liability. तो 1400 डिवाइडेड बाई 1000 जब आप करेंगे तो ये one point four is to one का रेशियो निकल आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सिंपल सवाल है, इसमें कुछ ज़्यादा मैथ नहीं है। आपको दिया हुआ है नेट वर्किंग कैपिटल 400 करोड़ का और करंट एसेट दिया हुआ है 1000 करोड़ का। आपसे पूछ रहा है, या 1000 लाख दिया हुआ है मान लीजिए, ठीक है। आपसे पूछ रहा है कि करंट लाइबिलिटी कैलकुलेट कीजिए। तो सबसे पहले वही फार्मूला लगा दीजिए, नेट वर्किंग कैपिटल बराबर current asset minus current liability. तो अब करंट एसेट में से कितना घटाएं कि 400 करोड़ आ जाए, तो ये अगर 1000 में से मतलब हमें 1400 करोड़ में से कितना घटाया जाए कि हमें जो है 400 मिल जाए, तो वही हो गया 1000 घटाएंगे ना। तो नेट वर्किंग कैपिटल की जगह पे 400 रखा हमने, करंट एसेट की जगह पे हमने 1400 रखा, माइनस करंट लाइबिलिटी की जगह पे एक्स रख दीजिए या सी एल ही रखिए। जब इसको सॉल्व करेंगे तो सी एल की वैल्यू आपकी 1000 करोड़ आ जाएगी। एक बार आपको सी एल मिल गया तो current ratio calculate, C R का मतलब करंट रेशियो है, current asset upon current liability होता है, कैलकुलेट कर लेंगे one point four is to one आ जाएगा, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। देखिए मैंने जो क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स वो बहुत ज़्यादा लैंग्वेज में नहीं लिखा है, आपको वहाँ पर क्वेश्चन डिटेल में लिखा रहेगा, ऐसे नहीं लिखा रहेगा। अब मैं चूँकि शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, किस ये लिखेंगे किसी कंपनी की बैलेंस शीट में करंट एसेट 90 करोड़ है, उस कंपनी की ही करंट लाइबिलिटी 150 करोड़ है, तो आपसे पूछेगा करंट रेशियो कैलकुलेट करके बताइए, ठीक है। तो इस तरीके से लैंग्वेज में लिखेंगे, मैंने इसी को शॉर्ट फॉर्म में लिखा है कि करंट एसेट 90 करोड़ है, करंट लाइबिलिटी 150 करोड़ है, तो करंट रेशियो। तो अब ये तो सबसे सरल सवाल हो गया, करंट रेशियो बराबर होता है current asset upon current liability. Current asset दिया हुआ है 90 करोड़, करंट लाइबिलिटी दी हुई है 150 करोड़। जब आप इसको काटेंगे या सिंप्लीफाई करेंगे तो थ्री इज टू फाइव या तीन बटे पाँच या थ्री इज टू फाइव, तो करंट रेशियो कितना हो गया, थ्री इज टू फाइव हो गया फ्रेंड्स। ओके, तो ये क्वेश्चन कोई ज़्यादा टफ नहीं है। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, a company have total asset of 450 crore. एक कंपनी है जिसके टोटल एसेट कितने हैं, 450 करोड़ हैं। करंट लाइबिलिटी जो है 50 करोड़ है कंपनी की। Debt equity ratio three is to one का है। कैलकुलेट इक्विटी या नेटवर्थ ऑफ कंपनी, ठीक है, कंपनी की इक्विटी या नेटवर्थ आपको कैलकुलेट करनी है, ठीक है, नेटवर्थ हमें कैलकुलेट करनी है। तो अब हमें जानकारी क्या क्या दी गई है, टोटल एसेट है आपका 450 करोड़ का और केवल करंट लाइबिलिटी दी गई है 50 करोड़ की, ठीक है, और डेट इक्विटी रेशियो जो है वो दिया हुआ है थ्री टू वन का। अब इतनी बातें दी हुई हैं, इससे आपको नेटवर्थ कैलकुलेट करनी है फ्रेंड्स, ठीक है। तो अब यहाँ पर आएंगे, देखिए डेट इक्विटी रेशियो का फार्मूला क्या होता है friends, long term liability divided by intangible net worth होता है फार्मूला ये, long term liability divided by in sorry tangible net worth होता है, इनटेंजिबल नहीं होता है, टेंजिबल नेटवर्थ होता है। लेकिन अब टेंजिबल नेटवर्थ कैसे निकलती है, जितनी नेटवर्थ हो उसमें से इनटेंजिबल नेटवर्थ को आप घटा दीजिए, इनटेंजिबल एसेट को घटा दीजिए तो आपकी टेंजिबल निकलती है। इनटेंजिबल घटाना होता है, लेकिन चूंकि सवाल में कहीं इनटेंजिबल एसेट दिया नहीं है तो जो आपको ये नेटवर्थ दी, मतलब कहने का जो नेटवर्थ है वही टेंजिबल नेटवर्थ भी हो जाएगी। आप समझ गए होंगे बात, मेरी बात। टेंजिबल नेटवर्थ निकालनी है, लेकिन ये हम तभी निकाल सकते हैं जब हमारे पास इनटेंजिबल एसेट दिया हो। ये क्वेश्चन में नहीं दिया है, तो चाहे मैं नेटवर्थ कहूँ चाहे टेंजिबल नेटवर्थ कहूँ, दोनों एक ही बात हो गई फ्रेंड्स, ओके। तो ये हो गया डेट इक्विटी रेशियो होता है आपका long term liability divided by tangible net worth. अब ये क्वेश्चन में ही थ्री टू वन दिया हुआ है, देखिए आपको debt equity ratio three to one दिया हुआ है। तो जब आप इसको यूज करेंगे, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी को एल टी एल लिखा, इसको नेटवर्थ लिखा, जब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो long term liability equal to three times net worth निकल आएगा आपको। जो ये इतनी बात दी हुई है, इससे हमने एक इक्वेशन बना ली कि जो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी है वो थ्री टाइम्स नेटवर्थ के बराबर है, ठीक है। तो डेट इक्विटी रेशियो का हमने यूज कर लिया। अब दूसरा आएंगे हम, बैलेंस शीट बनानी पड़ेगी। बैलेंस शीट क्यों बनानी पड़ेगी वो भी मैं आपको समझाता हूँ। देखिए इधर हो गया आपका एसेट, इधर हो गया लाइबिलिटी, ठीक है। उसके बाद में एसेट हो गया, लाइबिलिटी हो गया। इन्होंने कहा है कि टोटल एसेट कंपनी का साढ़े चार सौ करोड़ है, तो इसीलिए हमें यहाँ बैलेंस शीट बनानी पड़ रही है क्योंकि टोटल एसेट दिया हुआ है। इधर एसेट का टोटल कितना है फ्रेंड्स, साढ़े चार सौ करोड़। तो अगर टोटल एसेट साढ़े चार सौ करोड़ है तो टोटल लाइबिलिटी भी साढ़े चार सौ करोड़ होगी, होगी करेक्ट। अब हमने ये भी देखा था करंट लाइबिलिटी होती है या लॉन्ग टर्म सोर्सेस होते हैं, है ना, या लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी होती है आपकी फ्रेंड्स। लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी कहिए चाहे लॉन्ग टर्म सोर्सेस कहिए, बात एक ही है, ठीक है। तो ये आपके लॉन्ग टर्म सोर्सेस हो गए। करंट लाइबिलिटी कितनी दी हुई है, पचास करोड़ की, और यहाँ टोटल कितना आना चाहिए, साढ़े चार सौ करोड़। इसका मतलब ये जो अगर ये चार सौ पचास आना है, ये इतना केवल पचास है, तो बीच में जो बचा वो चार सौ करोड़ रुपए बचे। वही चीज़ यहाँ लिखी हुई है, देखिए current liability, long term liability और नेटवर्थ, ये तीनों मिला करके आपका साढ़े चार सौ करोड़ होना चाहिए। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ फ्रेंड्स, ये साढ़े चार सौ करोड़ हमने कैसे कह दिया, क्योंकि क्वेश्चन में ही दिया हुआ है कि एक कंपनी की जो टोटल एसेट है वो साढ़े चार सौ करोड़ है। अब अगर किसी कंपनी की टोटल एसेट साढ़े चार सौ करोड़ है तो टोटल लाइबिलिटी भी साढ़े चार सौ करोड़ ही होगी। ये आपका फंडा होता है बैलेंस शीट का, ठीक है। तो ये साढ़े चार सौ करोड़ होगी। अब हमने बताया था आपको कि जो आपकी लाइबिलिटी साइड होती है उसमें तीन कंपोनेंट हैं, current liability, long term liability और नेटवर्थ। और एसेट साइड में हमने चार चीज़ें बताई थी, current asset, fix asset, इंटेंजिबल एसेट और मिसलेनियस एसेट, ठीक है। तो हमें सिर्फ लाइबिलिटी साइड की बात करनी है। तो current liability, long term liability और नेटवर्थ को जोड़ करके कितना आना चाहिए फ्रेंड्स, साढ़े चार सौ करोड़ आना चाहिए। तो current liability, long term liability, net worth को जोड़ करके साढ़े चार सौ करोड़ आना चाहिए। अब करंट लाइबिलिटी आपके क्वेश्चन में ही पचास करोड़ रुपए दी हुई है। देखिए वापस आइए क्वेश्चन में, यहाँ पर करंट लाइबिलिटी दी हुई है पचास करोड़ रुपए, उठा करके वो पचास करोड़ मैंने यहाँ रख दिए, पचास करोड़ यहाँ रखे, plus long term liability plus net worth बराबर साढ़े चार सौ करोड़ के। तो long term liability plus net worth equal to चार सौ करोड़ एक इक्वेशन बन करके आपकी आ गई, ठीक है। क्या आ गया, long term liability plus net worth equal to चार सौ करोड़ के। अब हमें चाहिए क्या, नेटवर्थ कैलकुलेट करनी है, तो इसका मतलब हमें लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी को गायब करना पड़ेगा। और लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी को गायब करने के लिए हमने शुरुआत में ही एक जो डेट इक्विटी रेशियो से एक समीकरण बनाया था कि जो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी है वो तीन टाइम्स नेटवर्थ के बराबर है। अब वही उठा करके मैंने लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी की तीन टाइम्स नेटवर्थ और ये नेटवर्थ अलग से सारा जोड़ करके four times net worth equal to चार सौ के, तो नेटवर्थ आ गई सौ करोड़ के। तो चाहे हम नेटवर्थ कहें चाहे ओनर्स इक्विटी कहें, दोनों सौ करोड़ रुपए निकल करके आ गए फ्रेंड्स। क्लियर हो गया होगा आई होप. काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं, नौ क्वेश्चन है सब मिला करके। तो अगर नहीं क्लियर हुआ है तो एक बार वीडियो फिर से देख लीजिए, आपको क्लियर हो जाएगा फ्रेंड्स। ओके, क्वेश्चन नंबर चार उठाते हैं। Current ratio two is to one है, करंट लाइबिलिटी दस लाख है, ठीक है। अब देखिए करंट रेशियो अगर दिया हुआ है तो हमें ये पता है current asset upon current liability होता है। तो करंट रेशियो कितना दिया है, टू इज टू वन, यानी दो बटे एक। तो current asset upon current liability, यानी अगर जो है एसेट दो होगा तो लाइबिलिटी एक होगी। और सवाल में क्या दिया है कि करंट लाइबिलिटी दस लाख है, तो अगर करंट लाइबिलिटी दस लाख है तो करंट एसेट कितना होगा फ्रेंड्स, उसका दो गुना यानी बीस लाख रुपए हो जाएगा। इतनी बात तो हमें इस दो लाइन को पढ़ करके ही हमने निकाल ली इस क्वेश्चन में कि करंट लाइबिलिटी अगर दस लाख है तो करंट एसेट आपका बीस लाख होगा, क्योंकि टू इज टू वन का रेशियो है। अब सवाल कह रहा है कि टोटल लाइबिलिटी दो सौ करोड़ है, दो सौ लाख है। जहाँ टोटल लाइबिलिटी की बात की, ध्यान रखिएगा, इधर एसेट बना दीजिए, इधर लाइबिलिटी बना दीजिए, ये 200 लाख दी हुई है टोटल लाइबिलिटी। तो अगर टोटल लाइबिलिटी 200 लाख है तो टोटल एसेट भी आपका फ्रेंड्स 200 लाख होगा, ये ऑटोमेटेड है, ठीक है। फिर इन्होंने लिखा इनटेंजिबल एसेट और नॉन करंट एसेट हैं ही नहीं, ठीक है, मिसलेनियस एसेट या फिर non current asset, intangible asset, ये सब हैं ही नहीं। तो फिक्स एसेट कैलकुलेट करने के लिए आपसे कहा जा रहा है, ठीक है। आइए देखते हैं फिर से, एसेट हो गया, लाइबिलिटी हो गई, टोटल लाइबिलिटी कितनी बताई है फ्रेंड्स इन्होंने, 200 लाख, तो टोटल एसेट कितना होगा, 200 लाख रुपए। अब जो एसेट साइड होता है फ्रेंड्स उसमें क्या क्या होता है आप बताइए, करंट एसेट होता है और फिक्स एसेट होता है, इंटेंजिबल एसेट होता है और मिसलेनियस एसेट होता है। अब ये बोल रहे हैं कि इंटेंजिबल एसेट जीरो है तो यहाँ जीरो रख लीजिए, मिसलेनियस एसेट भी आपका जीरो है यहाँ से तो जीरो रख लीजिए, तो बचा क्या, केवल करंट एसेट बचा और प्लस जो है फिक्स एसेट बचा। फिक्स एसेट को और किस नाम से बुलाते हैं, नेट ब्लॉक के नाम से। ये दोनों जोड़ करके कितना आना चाहिए, 200 करोड़ रुपए। यही तो क्वेश्चन बना फ्रेंड्स आपका कि नहीं बना। ये टोटल करंट एसेट और फिक्स एसेट को जोड़कर हमें टोटल 200 करोड़ रुपए चाहिए।
ठीक है, या 200 लाख रुपए चाहिए। लाख और करोड़ में कंफ्यूज मत होइएगा, सारी कैलकुलेशन में बात एक ही है, ठीक है। तो 200 करोड़ रुपए हमें टोटल चाहिए और करंट एसेट अभी मैंने कैलकुलेट करके आपको करंट रेशियोज कितना निकाला था, 20 लाख रुपए या 20 करोड़ रुपए। तो करंट एसेट अगर 20 करोड़ है तो current asset plus fix asset बराबर 200 करोड़ होना चाहिए। तो इसको जब इधर ले जाएंगे तो आपका फिक्स एसेट 180 करोड़ रुपए निकल करके आ जाएगा फ्रेंड्स, ओके। वही बात मैंने सोल्यूशन में समझाई, current ratio equal to current asset upon current liability, ये टू इज टू वन का रेशियो है। करंट एसेट वैसे ही रहने दिया, करंट लाइबिलिटी को 10 लाख लिख दिया क्योंकि आपके क्वेश्चन में ही करंट लाइबिलिटी 10 लाख रुपए दी हुई थी, ठीक है, 10 लाख रुपए रखा तो करंट एसेट आपका निकल करके 20 लाख रुपए आ गया। फिर मैंने क्या किया, वही एसेट लाइबिलिटी टोटल 200 करोड़ दी हुई थी वो लिख दिया। तो करंट अगर टोटल लाइबिलिटी 200 करोड़ है तो टोटल एसेट भी 200 करोड़ होंगे। और एसेट साइड में चार कंपोनेंट थे, current asset, fix asset, intangible asset और मिसलेनियस एसेट या नॉन करंट एसेट, और ये चारों जोड़ करके आपका कितना आना चाहिए, 200 करोड़ ही तो आना चाहिए। तो मैंने उठा करके वैल्यू पुट कर दी, करंट एसेट 20 करोड़ है, फिक्स एसेट पता करना है, इंटेंजिबल एसेट जीरो दिया है, मिसलेनियस एसेट जीरो दिया है, सारा जोड़ा तो पता चला फिक्स एसेट जो है आपका 180 लाख या 180 लाख रुपए आ जाएगा। 180 लाख आ रहा है फ्रेंड्स, अगर सारी कैलकुलेशन आप करोड़ में करेंगे तो 180 करोड़ आ जाएगा, वो कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क नहीं है, ठीक है फ्रेंड। तो I hope अब आपको समझ में आया होगा कि ये एसेट साइड और लाइबिलिटी साइड में टोटल का क्या मतलब होता है और इसको कैसे यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन उठाएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर पाँच, टोटल एसेट 400 करोड़ है, लॉन्ग टर्म सोर्सेज 220 करोड़ है, करंट रेशियो 1.5 is to one है, नेट वर्किंग कैपिटल और करंट एसेट, ये तीन दो चीज़ें पता करने के लिए आपको कह रहा है। तो अब जहाँ भी टोटल की बात कर दी, एसेट और लाइबिलिटी बनाइए, टोटल एसेट 400 करोड़, इसका मतलब यहाँ पर 400 करोड़ है तो लाइबिलिटी भी टोटल 400 करोड़ हो गई, इतनी बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर लाइबिलिटी साइड में देखिए लॉन्ग टर्म सोर्सेज दिया है, मैंने आपको बताया था कि करंट लाइबिलिटी होती है और बाकी का सारा लॉन्ग टर्म सोर्सेस होता है। और एसेट में क्या बताया था, करंट एसेट होते हैं और बाकी जो कुछ भी होता है वो लॉन्ग टर्म यूजेज होते हैं ना। तो खैर यहाँ हमें करंट एसेट से यूज नहीं है तो मैंने रिवाइज करने के लिए बता दिया। लाइबिलिटी में हमें लॉन्ग टर्म सोर्सेज दिए हैं, लॉन्ग टर्म सोर्सेज कितना दिया है, 220 करोड़, ठीक है, 220 करोड़ लिख दीजिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि करंट लाइबिलिटी है ना, करंट लाइबिलिटी और 220 करोड़ दोनों जोड़ करके हमारा 400 करोड़ आना चाहिए, 400 करोड़ आना चाहिए। तो करंट लाइबिलिटी कितनी हो जाएगी, जब आप उधर ले जाकर के इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे तो मेरे ख्याल से 180 आ जाएगा। ये देखिए है ना, करंट लाइबिलिटी 180 आ गई। अब आपके पास में करंट एसेट पहले से है, नहीं करंट एसेट भी नहीं है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। करंट लाइबिलिटी कितनी आ गई, 180 करोड़ रुपए आ गई। अब हमें पता है कि करंट रेशियो दिया हुआ है, current asset upon current liability 1.5 upon one है, देखिए यहाँ दिया हुआ है। तो अब करंट लाइबिलिटी कितनी आई हमारी, 180। तो अगर करंट लाइबिलिटी 180 आई है तो करंट एसेट उसका 1.5 टाइम्स हो जाएगा, नौ दो सौ सत्तर आ जाएगा। तो करंट एसेट निकल करके दो सौ सत्तर आ गया। अब नेट वर्किंग कैपिटल क्या होता है फ्रेंड्स? नेट वर्किंग कैपिटल होता है आपका current asset minus current liability. तो 270 में से 180 आप घटाओगे तो ये आ जाएगा 90 करोड़ रुपए। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए इस सवाल से हमने कैसे जो है सारी चीज़ें कैलकुलेट की है। फिर से एक बार समझ लीजिए, एसेट बना लिया, लाइबिलिटी बना ली, टोटल एसेट 400 करोड़ दिया यहाँ लिखा। अगर टोटल एसेट 400 करोड़ है तो टोटल लाइबिलिटी भी 400 करोड़ होगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। जो आपका लाइबिलिटी साइड में तीन कंपोनेंट बताए थे, करंट लाइबिलिटी और आपका लॉन्ग टर्म सोर्सेज बताए थे, नहीं सॉरी लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी बताई थी और नेटवर्थ बताया था, है ना, ये तीन चीज़ें बताई थी, लॉन्ग लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी और नेटवर्थ बताया था, करंट लाइबिलिटी बताई थी। ठीक है, ये लाइबिलिटी साइड की बात कर रहा हूँ मैं। तो अब इसमें से ये जो दो चीज़ें थी इनको मैंने बाद में क्या कहा था, ये लॉन्ग टर्म सोर्सेस होते हैं फंड के, ये दोनों। तो लॉन्ग टर्म सोर्सेज 220 करोड़ का मतलब हुआ कि लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी और नेटवर्थ मिला करके 220 करोड़ है। तो अब बचा क्या, करंट लाइबिलिटी बची और आपका लॉन्ग टर्म सोर्सेज बचे, ये दोनों मिला करके 400 करोड़ होना चाहिए। ठीक है, तो करंट लाइबिलिटी हमारे पास में लॉन्ग टर्म सोर्सेज 220 करोड़ थे, तो हमने क्या किया, करंट लाइबिलिटी प्लस 220 करोड़ लिखा बराबर 400 करोड़ आना चाहिए। तो करंट लाइबिलिटी एक सौ एक सौ अस्सी करोड़ निकल करके आ गई, करंट लाइबिलिटी आपकी 180 करोड़ निकल करके आ गई। फिर करंट रेशियो दिया हुआ है, current asset upon current liability, जिससे हमने करंट एसेट निकाला तो 270 करोड़ आ गया। नेट वर्किंग कैपिटल निकालने के लिए करंट एसेट में से करंट लाइबिलिटी घटाते हैं, आप घटा दोगे तो ये 90 आ जाएगा आपका। तो ये भी पार्ट क्वेश्चन नंबर आपका फाइव भी सॉल्व हो जाता है। अगला क्वेश्चन नंबर छः है, current ratio two is to one है, नेट वर्किंग कैपिटल साठ है, तो करंट लाइबिलिटी ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो अगर current ratio two is to one है तो इसका मतलब current asset upon current liability हो गया और ये टू अपान वन है। तो हम चाहें तो करंट एसेट को लिख दें टू एक्स और करंट लाइबिलिटी को लिख दें एक्स, है ना, ऐसे लिख सकते हैं नहीं लिख सकते टू इज टू वन होने की वजह से। तो जहाँ करंट एसेट है वहाँ टू एक्स और जहाँ करंट लाइबिलिटी वहाँ एक्स लिख सकते हैं। अब नेट वर्किंग कैपिटल क्या होता है फार्मूला, नेट वर्किंग कैपिटल का फार्मूला होता है जो साठ हज़ार है ये बराबर होगा current asset minus current liability के। बोलिए सही है कि नहीं, नेट वर्किंग कैपिटल बराबर current asset minus current liability के। करंट एसेट टू एक्स आया है तो करंट लाइबिलिटी एक्स आई हुई है, जब आप इसको इसमें से सब्सट्रैक्ट करोगे तो बचेगा एक्स, एक्स बराबर साठ हज़ार। अब हमने माना क्या था, एक्स किसको माना था, करंट लाइबिलिटी को। करंट लाइबिलिटी एक्स के बराबर तो साठ हज़ार हो गई और करंट एसेट निकालना है तो इसका दो गुना एक लाख बीस हज़ार हो गया। ठीक है, तो अगर करंट लाइबिलिटी पूछा तो साठ हज़ार आंसर होगा और करंट सॉरी करंट लाइबिलिटी पूछा तो साठ हज़ार आंसर होगा, करंट एसेट पूछता तो एक सौ बीस हज़ार आंसर होता। सवाल यही सॉल्व किया गया कि नेट वर्किंग कैपिटल बराबर current asset minus current liability होता है, लेकिन हमारे पास इस क्वेश्चन में ना तो करंट एसेट है ना करंट लाइबिलिटी है। देखिए ना करंट एसेट है ना करंट लाइबिलिटी, तो हमें वो पता करना पड़ेगा। उसके लिए क्या किया, जो current ratio two is to one का दिया था हमने उससे क्या किया, current ratio two is to one से करंट एसेट को टू एक्स माना, करंट लाइबिलिटी को एक्स माना। नेट वर्किंग कैपिटल कैलकुलेट करने के लिए क्या करते हैं, Current asset minus current liability करते हैं। देखिए current asset minus current liability, तो करंट एसेट टू एक्स लिखा, माइनस करंट लाइबिलिटी एक्स लिखा, इसको इसमें से घटाया एक्स बचा, नेट वर्किंग कैपिटल हो गया। तो नेट वर्किंग कैपिटल बराबर एक्स, ये साठ हज़ार के आ गया। और एक्स क्या था हमारा, देखिए यहाँ पर जब हमने माना था तो करंट लाइबिलिटी ही हमारी एक्स निकल करके आई थी, करंट एसेट टू एक्स आया था। तो अगर सवाल पूछे कि जो है करंट लाइबिलिटी कैलकुलेट कीजिए तो साठ हज़ार हो गई, अगर करंट एसेट पूछता तो एक लाख बीस हज़ार निकल करके आता इसी क्वेश्चन में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, अब फर्म है फॉलोइंग बैलेंस शीट फिगर्स। वही मैंने बताया नहीं कि अब ये लैंग्वेज में लिखने की बात है। एक फर्म के पास फॉलोइंग बैलेंस शीट का फिगर है, कैपिटल और रिजर्व दस लाख है, लॉन्ग टर्म यूजेज, देखिए यहाँ पर लॉन्ग टर्म सोर्सेस नहीं फ्रेंड्स, लॉन्ग टर्म यूजेज आपको याद होगा ना, लॉन्ग टर्म सोर्सेस जो है वो होते हैं फंड कहाँ से आ रहा है, जहाँ से आ रहा है उसको वापस करना होगा तो लाइबिलिटी साइड आता है। और लॉन्ग टर्म यूजेज, फंड कहाँ यूज हो रहा है, कार खरीद ली, गाड़ी खरीद ली या फिर जो है फैक्ट्री बनवा दी, तो वो जो है आपका एसेट होता है। तो लॉन्ग टर्म यूजेज आपका एसेट होता है। तो कैपिटल और रिजर्व दस लाख है, लॉन्ग टर्म यूजेज बीस लाख है, करंट लाइबिलिटी पाँच लाख है, लॉन्ग टर्म लोन बीस लाख है। अब कैलकुलेट कीजिए करंट रेशियो। इतने डेटा के बेस पर आपको करंट रेशियो, करंट रेशियो कैसे कैलकुलेट करते हैं friends, current asset upon current liability के। करंट लाइबिलिटी तो पाँच पता है, लेकिन सवाल यह है कि करंट एसेट कितना है। यहाँ हमें करंट एसेट अभी दिया नहीं है, तो उसी को कैलकुलेट करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने बनाया हुआ है लॉन्ग टर्म यूजेज और करंट एसेट, ये दोनों मिला करके इधर long term liability, current liability, net worth या नेटवर्थ या इसे ही कैपिटल और रिजर्व वगैरह सारा कुछ कहते हैं, ठीक है। तो उसी को लिखा हमने, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी कितनी है बीस, करंट लाइबिलिटी कितनी है पाँच, ठीक है। और इधर में क्या लिखा हमने, ये बीस क्या लिखा हुआ है, लॉन्ग टर्म सोर्सेस हैं फ्रेंड्स आपके, और ये करंट एसेट हो गया, ये टोटल पैंतीस है, ठीक है। देखिए पैंतीस कहाँ से आया हुआ है आपका, यहाँ से टोटल लाइबिलिटी साइड ये दी हुई है। देखिए लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी कहाँ है फ्रेंड्स, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी बीस लाख है, करंट लाइबिलिटी आपकी पाँच लाख है, और नेटवर्थ या कैपिटल एंड रिजर्व दस लाख रुपए है, ठीक है। तो उसी को यहाँ पर रखा गया। देखिए तीन कंपोनेंट होते हैं आपके लाइबिलिटी साइड में, कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं लाइबिलिटी साइड में? करंट लाइबिलिटी होती है, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी होती है और नेटवर्थ होता है। नेटवर्थ मैंने आपको बताया था capital plus reserve plus share premium होता है। करंट लाइबिलिटी कितनी आई है, देखिए यहाँ पर पाँच लाख दी हुई है, रख दिया। Long term loan, long term जो है लोन बीस लाख का है, बीस लाख लिख दिया। नेटवर्थ आपका जो कैपिटल प्लस रिजर्व है वो हो गया। तो टोटल मिला करके अगर हम इसकी लाइबिलिटी कैलकुलेट करें तो पैंतीस आ रही है, पैंतीस लाख रुपए आ रही है, ठीक है। तो टोटल लाइबिलिटी आपकी पैंतीस लाख रुपए आ रही है, तो टोटल एसेट भी आपका पैंतीस लाख रुपए ही आएगा। कितना आएगा फ्रेंड्स, पैंतीस लाख रुपए। तो अब अगर हम इस फिगर को बनाएं फिर से एसेट और लाइबिलिटी का, तो यहाँ भी पैंतीस आएगा, यहाँ भी पैंतीस, यहाँ तो पैंतीस आ ही रहा है तो यहाँ भी पैंतीस आएगा। और यहाँ पर मैंने बताया था कि करंट एसेट होता है और लॉन्ग टर्म यूजेज होते हैं। अब सवाल में अगर हम लॉन्ग टर्म यूजेज है तो लॉन्ग टर्म यूजेज यूज कर रहे हैं, नहीं तो फिक्स एसेट और सारा कुछ लिखते, ठीक है। तो करंट एसेट और लॉन्ग टर्म यूजेज को जोड़कर पैंतीस आना चाहिए।
तो current asset plus long term usage को जोड़ करके टोटल कितना आना चाहिए फ्रेंड्स, पैंतीस लाख रुपए आने चाहिए। तो करंट एसेट हमें पता नहीं है, लॉन्ग टर्म यूजेज दिया हुआ है सवाल में बीस इक्वल टू थर्टी फाइव, इसका मतलब करंट एसेट इक्वल टू पंद्रह लाख रुपए आ गया। करंट एसेट जो है आपका पंद्रह लाख रुपए आ गया और करंट लाइबिलिटी आपकी पाँच लाख रुपए है। तो करंट रेशियो बराबर होता है current asset upon current liability, three is to one का रेशियो निकल करके आ जाएगा फ्रेंड्स। ओके, होप आपको क्लियर हो रहा है, नहीं क्लियर होता है क्वेश्चन को फिर से दोबारा देखेंगे, हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ कि सब कुछ क्लियर किया हुआ है मैंने, आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, Current ratio two is to one है, quick ratio one is to three है, करंट एसेट छत्तीस लाख है, क्विक एसेट कैलकुलेट करने के लिए कह रहे हैं। ठीक है, अब देखिए करंट रेशियो दिया है, क्विक रेशियो दिया है, करंट एसेट दिया है, क्विक एसेट पूछ रहे हैं। तो पहली बात यह है कि क्विक एसेट होता क्या है, तो एक बार फिर से देख लीजिए। क्विक एसेट होता है करंट एसेट में से जब इन्वेंट्री या स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस को हटा देते हैं। ठीक है, क्विक एसेट क्या होता है, जब करंट एसेट में से इन्वेंट्री और प्रीपेड एक्सपेंसेस को हटा देते हैं फ्रेंड्स, तो वही आपकी क्विक एसेट होता है। ठीक है, अब हमें निकालना क्विक एसेट ही है। ओके, करंट रेशियो बराबर होता है current asset upon current liability के, और क्विक रेशियो बराबर क्या होता है, quick asset upon current liability के। अब ये दिया हुआ है टू इज टू वन, तो यहाँ टू इज टू वन लिख दोगे तो आपका करंट एसेट, और इसे अगर मल्टीप्लाई करोगे तो ये निकल आएगा कि करंट एसेट बराबर टू टाइम्स करंट लाइबिलिटी के है, है ना, current asset two times current liability के निकल आएगा। इसी की सहायता से हम सॉल्व करेंगे। देखिए current ratio current asset upon current liability, तो हमें ये हो गया कि करंट एसेट बराबर टू टाइम्स करंट लाइबिलिटी के। अब क्वेश्चन में करंट एसेट छत्तीस लाख दिया हुआ है, तो हमने क्या किया, करंट एसेट की जगह छत्तीस लाख रखा, तो टू टाइम्स करंट लाइबिलिटी यानी करंट लाइबिलिटी अट्ठारह लाख रुपए निकल करके आ जाती है। तो हमने तुरंत ही करंट एसेट पता है, करंट एसेट पता है, करंट रेशियो पता है, तो करंट लाइबिलिटी हमने निकाल ली, आ गई अट्ठारह लाख रुपए के। अब करंट लाइबिलिटी हमने जब निकाल ली तो क्विक रेशियो कैसे निकालते हैं फ्रेंड्स, क्विक रेशियो होता है quick asset upon current liability के, है ना। और क्विक रेशियो दिया कितना है क्वेश्चन में, देखिए यहाँ पे वन इज टू थ्री दिया हुआ है, तो quick asset upon current liability बराबर वन अपान थ्री होगा। क्यों? क्योंकि quick ratio one upon three है या वन इज टू थ्री है। अब करंट लाइबिलिटी हमने अभी कितनी कैलकुलेट की, अट्ठारह लाख रुपए कैलकुलेट की है, और ये बराबर वन अपान थ्री हो जाएगा। इसको ऐसे मल्टीप्लाई करोगे आप तो ये क्विक एसेट उठ करके यहाँ चला जाएगा, तो ये मेरे ख्याल से छः लाख रुपए निकल करके आ जाएगा आपका क्विक एसेट छः लाख रुपए। ठीक है, क्विक एसेट छः लाख रुपए। ऐसे क्वेश्चन आपको फ्रेंड्स मिल सकते हैं वहाँ पर। ये भले ही लैंग्वेज बहुत सिंपल सी लिखी है इसलिए आपको क्वेश्चन सरल लग रहा होगा, लेकिन आप जब आप सॉल्व खुद करने, अभी मैं मेरे बताने से पहले अगर आप सॉल्व करेंगे तो आप इसमें जो है फंसेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो प्लीज़ जो है इसको अच्छे से समझ लीजिएगा और सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर नौवां है और ये लास्ट क्वेश्चन है। Balance sheet of firm state that long term sources तीन सौ लाख हैं, लॉन्ग टर्म यूजेज दो सौ लाख हैं, टोटल ऑफ बैलेंस शीट पाँच सौ लाख है। Now calculate net working capital and current ratio. ठीक है, देखिए इधर आपका एसेट हो गया, इधर आपकी लाइबिलिटी हो गई। Total of balance sheet is 500 lakh. ये बात का मतलब ये हुआ कि 500 इधर और 500 इधर आ गया। इस बात से हमने इतनी balance, total of balance sheet का मतलब यही होता है, ठीक है, लिख दिया हमने। यहाँ पर करंट एसेट होता है और लॉन्ग टर्म यूजेज होता है, यहाँ करंट लाइबिलिटी होती है और लॉन्ग टर्म सोर्सेस होता है, ठीक है, इतना ही होता है फंडा। अब यहाँ दिया हुआ है कि लॉन्ग टर्म सोर्सेस 300 लाख हैं, ये 300 है, और इधर क्या दिया हुआ है, लॉन्ग टर्म यूजेज 200 लाख हैं, ठीक है। चलो अब ये करंट लाइबिलिटी अगर निकालनी है फ्रेंड्स यहाँ से, इस ये टोटल 500 होना चाहिए, उसमें से 300 ये है, तो इसका मतलब करंट लाइबिलिटी 200 निकल करके आएगी। करंट लाइबिलिटी आपकी 200 आ गई, इसमें कोई डाउट नहीं है। यहाँ पर देखिए करंट एसेट और लॉन्ग टर्म यूजेज 200 है, ये टोटल 500 होना चाहिए, तो करंट एसेट हो गया आपका 300। तो करंट एसेट 300 और करंट लाइबिलिटी 200, क्लियर हुआ या नहीं हुआ क्लियर? करंट एसेट 300 और करंट लाइबिलिटी 200। अब अगर आपसे करंट रेशियो पूछ रहा है तो current asset upon current liability कर दीजिए, थ्री टू टू का रेशियो आ जाएगा। और अगर नेट वर्किंग कैपिटल पूछ रहा है आपसे तो current asset minus current liability कर दीजिए, 300 में से 200 घटाएंगे आपको 100 निकल करके आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड। तो ये क्वेश्चन वैसे देखने में कठिन लग रहा होगा, लेकिन देखिए ईजिली सॉल्व हो गया है। बस केवल ये वाला जो फंडा मैंने आपको समझाया वो ज़रा सा ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि एसेट साइड में और लाइबिलिटी साइड में अगर सिर्फ करंट एसेट और करंट लाइबिलिटी घटा दें तो बाकी जो बचता है वो या तो लॉन्ग टर्म यूजेज है या तो लॉन्ग टर्म सोर्सेस है, ठीक है। अच्छा, लॉन्ग टर्म सोर्सेस में क्या क्या आता है आपका? आता है फ्रेंड्स लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी आती है प्लस नेट वर्थ आती है इस वाले पोर्शन में। और लॉन्ग टर्म यूजेज में आपका इनटेंजिबल एसेट, मिसलेनियस एसेट और फिक्स एसेट आता है। इस वाले पोर्शन में ये तीन चीज़ें आती हैं इसमें लॉन्ग टर्म यूजेज में, ठीक है। और ये कह रहे हैं कि टोटल आप बैलेंस शीट 500 लाख है तो 500 यहाँ भी लिख दिया, 500 यहाँ भी लिख दिया, बाकी ये वैल्यू दी हुई थी। यहाँ पर देखिए लॉन्ग टर्म सोर्सेस कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में ही, लॉन्ग टर्म सोर्सेस 300 लाख और लॉन्ग टर्म यूजेज 200 लाख दिया हुआ है, तो मैंने उठा करके यहाँ 300 लाख यहाँ 200 लाख लिखा, तो करंट लाइबिलिटी और करंट एसेट अपने आप कैलकुलेट होकर के आ गए। अगर आपको ये फंडा नहीं आता है फ्रेंड्स ना, ये जो मैंने बताया है आपको, तो ये क्वेश्चन करना ईजी नहीं होगा, ठीक है। तो हमने करंट लाइबिलिटी निकाली 200, इसी तरीके से करंट एसेट निकाला 300। अब अगर आपको नेट वर्किंग कैपिटल निकालनी है तो करंट एसेट में से करंट लाइबिलिटी घटाई 100 आ गया, और करंट रेशियो निकालना है तो current asset divided by current liability, ये आपका निकल करके आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आई होप कि अब इसको इस मतलब इस तरीके के क्वेश्चन आठ नौ क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद अब थोड़ा जो है आपका जो माइंड है वो थोड़ा ब्रॉडर प्रॉस्पेक्ट में जाएगा और आप अच्छे से क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे इस चैप्टर से रिलेटेड, ठीक है friends. Thank you so much.